आज की इस वीडियो को देखने के बाद कम से कम 10 से 15 नंबर अपने बोर्ड में आप इंक्रीज देखोगे, ये मेरी गारंटी है। वीडियो एंड तक देखना क्लास में आपको बहुत सारी ऐसी बातें बताऊंगा जिससे आपका Pre Board ही नहीं आपका बोर्ड और CUET भी बेहतर हो जाएगा। तो वीडियो की शुरुआत करते हैं क्लास। Pre Board में दो हफ्ते बचे हैं और इन दो हफ्तों में आपको अपनी Pre Board की प्रिपरेशन करनी कैसे है। तो बहुत सारे सवाल आते हैं, क्या Pre Board इंपॉर्टेंट है, क्या Pre Board के मार्क्स बोर्ड एग्जामिनेशन में जुड़ते हैं, अगर हम Pre Board ना दें तो क्या होगा? क्योंकि मेजर बच्चों को क्या लगता है, सर अभी हमारी प्रिपरेशन इतनी अच्छी हुई ही नहीं है तो Pre Board देने का क्या फायदा, जब प्रिपरेशन किया ही नहीं है तो Pre Board देने का क्या फायदा, यानी वो डरते हैं रियलिटी को एक्सेप्ट करने के लिए। तो मैं आपको बताऊंगा कि Pre Board कितना इंपॉर्टेंट है। सच कहूं तो बोर्ड एग्जामिनेशन से भी ज्यादा इंपॉर्टेंट है Pre Board. कैसे, हम आगे वीडियो में बात करेंगे और साथ में आपको बताऊंगा कि आपको अपने Pre Board की प्रिपरेशन करनी कैसे चाहिए। अगर मैं बात करूं Pre Board देना क्यों जरूरी है, देखो आपको कितना आता है वो सब हटा दो, थोड़ा बहुत आता है, कुछ भी नहीं आता, आपको Pre Board देना है। सबसे पहला फायदा कि स्कूल वालों के अगर आप Pre Board नहीं दोगे तो स्कूल वाले बार-बार बुलाएंगे, धमकी देंगे आपको कि भैया आपको एडमिट कार्ड नहीं मिलेगा और बहुत परेशान करेंगे। और आप भी अंदर से जानते हो आपने सिर्फ Pre Board इसलिए नहीं दिया क्योंकि आपको पता था कि रिजल्ट क्या आने वाला है। तो मैं बता रहा हूँ क्लास, आप सारे बच्चे Pre Board जरूर देना। फायदा इससे ये होगा, सबसे पहला फायदा आपको अपनी गलतियों का पता चलेगा। सर मुझे कुछ भी नहीं आता, कोई बात नहीं बेटा, तुझे कुछ भी नहीं आता ना, फिर भी तू Pre Board देने जाना। डेफिनेटली आज तू कह रहा है तुझे कुछ नहीं आता, बट तू Pre Board में कम से कम आठ दस नंबर जरूर लेके आ जाएगा बिना पढ़े जाए हुए भी। कैसे आएंगे वो जाके देख लेना, पक्के आ जाएंगे। तो आपको पता चलेगा कि यार आपकी कमी कहाँ कहाँ पे है, कहाँ आप गलती कर रहे हो, एग्जैक्टली क्या मिस्टेक कर रहे हो, क्या फियर आ रहा है, <coughs> तैयारी आपने की या नहीं की, फिर भी आपको जाके देना है ताकि आप आंसर्स लिखते हुए रिटन प्रैक्टिस कर सकोगे कि आंसर लिखना कैसे चाहिए। फुल लेंथ पेपर दोगे, सिर्फ एक ऐसा समझ लो जिन बच्चों ने थोड़े बहुत प्रिपरेशन कर रखी है वो वहां पे बैठ के एक सैंपल पेपर दे रहे हैं। घर पे तीन घंटे डिसिप्लिन मेंटेन नहीं होता, वहां पे क्लास सीरियसली तीन घंटे बैठ के अपना पेपर दे रहे हो। इससे क्लास आपको एग्जामिनेशन का डिफिकल्टी लेवल, प्रिपरेशन और क्लास आपको ये जानने को मिलेगा कि यार कहाँ पे कमी है, क्या रीजन है कि आप नंबर स्कोर नहीं कर पा रहे। यकीन मानो अगर आप ये गलती बोर्ड में करोगे तो दूसरा मौका देने के लिए आपको एक साल और देना पड़ेगा। यहाँ पे क्लास अगले साठ दिन के अंदर Pre Board के बाद बोर्ड्स है और उन सिक्सटी डेज के अंदर आप अपने मार्क्स को इंप्रूव कर सकते हो। एग्जाम का फियर खत्म हो जाएगा, राइटिंग प्रैक्टिस आपको हो जाएगी एक तरीके से। <coughs> सॉरी, थ्योरी पेपर में आपको आंसर कैसे लिखना है ये आपको पता चल जाएगा। और मैं इस बात की गारंटी देता हूं, आप अपने Pre Board में जो भी स्कोर करोगे ना, बोर्ड में उससे ज़्यादा ही स्कोर करोगे। जो बच्चे हमारे पास पढ़ते हैं सौ में से सौ लेके आते हैं, उन्होंने कभी स्कूल में सौ में सौ नहीं लेके आए, लेकिन बोर्ड एग्जामिनेशन में लेके आते हैं। लेकिन किसी बच्चे ने भी Pre Board मिस नहीं करा। सो Pre Board की प्रिपरेशन कैसे करनी है उसकी बात करते हैं। सर ठीक है, आपके कहने पे हम जाएंगे Pre Board देने, बट आप हमारी प्रिपरेशन करा दो। ए टू जेड बता रहा हूं करना कैसे। सबसे पहली बात, आप में से कुछ बच्चे, कुछ मतलब कि बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अपना पूरा सिलेबस खत्म कर रखा है, मैं उनकी बात करूंगा, बट जिन्होंने आधा अधूरा कर रखा है, सबसे पहले आप अपनी कॉपी पे मार्क करो कि भैया आपने अपना सिलेबस कितना खत्म कर रखा है। सर मैंने ये चैप्टर खत्म कर रखा है। फिर आपको लग रहा है कि सर प्री बोर्ड मेरे दस दिन और हैं, पंद्रह दिन है, एक महीना है, या फिर कितने भी दिन आपके पास है, उन दिन में और आप कितना खत्म कर सकते हो उसको आप योद्धा बैच से खत्म करोगे। और जो आपको लगता है टफ है, <clears throat> सर ये अचीव नहीं हो पाएगा, प्री बोर्ड बहुत क्लोज है, तो उसको आप छोड़ दो। इस तरीके से एक लिस्ट सबसे पहले आपको बनाना है। जनरली अप्रैल से नवंबर तक आपको अपनी प्रिपरेशन करनी होती है पूरी की पूरी, जो कि नवंबर एंड होने वाला है। दिसंबर, जनवरी, फरवरी में आपको अपना रिवीजन करना है, जो कि मैंने वन शॉट रिवीजन शुरू कर दिया ऑलरेडी अपने चैनल पे। पीवाईक्यू बनाने, पिछले चार से पांच साल या तीन साल के कम से कम पीवाईक्यू बनाने और सैंपल पेपर बनाने। बहुत सारे बच्चे मुझसे पूछ रहे हैं कि सर कि कौन सा सैंपल पेपर बनाए, तो मैं पूरी कंप्लीट एनालिसिस करने के बाद मैं मानता हूं एक ऐसा सैंपल पेपर जिसमें क्लास प्रीवियस ईयर क्वेश्चन भी हो, सीबीएसई का सैंपल पेपर भी हो, कुछ सॉल्व पेपर हो और कुछ अनसॉल्व पेपर हो, उनका कंबाइन एक ऐसा क्लास सैंपल पेपर मिल जाए जिससे क्लास अपनी प्री बोर्ड की और बोर्ड की आप कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हो। सैंपल पेपर आपको कैसे बनाना है, लेकिन उससे पहले मैं कौन सा सैंपल पेपर रेकमेंड करता हूं। एडुकार्ट का सैंपल पेपर जो क्लास पूरी तरीके से आपके प्री बोर्ड और बोर्ड को प्रिपेयर करने में आपकी मदद करेगा एग्जैक्ट बोर्ड के पैटर्न में। इवन इसके अंदर हर एक कॉन्सेप्ट क्लास प्रॉपर तरीके से क्लास चार्ट वाइज मेंशन है, जिससे क्लास एक विजुअल इंपैक्ट पड़ेगा और आपको एग्जामिनेशन में चीजें लर्न रहेंगी। हर एक क्लास कॉन्सेप्ट मैप आपको मिलेगा, फॉर्मूले आपको मिलेंगे जो क्विक रिवीजन के लिए बहुत जरूरी है बिफोर एग्जाम। मैं पेपर से हटके क्विक रिवीजन के लिए बोल रहा हूं, उसके लिए भी क्लास ये पेपर आपको काफी हेल्प करेगा। इवन तीन फेसेस में आपको पेपर करने चाहिए। सबसे पहला फेज आपको पीवाईक्यू बनाना चाहिए और सीबीएसई का ऑफिशियल सैंपल पेपर बनाना चाहिए। ये रहा official sample paper, additional practice paper और साथ में पिछले चार साल के पेपर्स। इसके बाद सेकंड फेज में <coughs> सॉरी सेकंड फेज के अंदर कुछ फ्रेश पेपर आपको बनाने हैं जो बिल्कुल उसके एग्जाम पैटर्न में है, जो सीबीएसई पूछेगा। फिर जाके आपको बाकी पेपर बनाने जो सेल्फ असेसमेंट है, जहां पे क्लास आपको अनसॉल्व पेपर मिलेंगे और आप इनको करके देखोगे। सर इतना टाइम नहीं है कि पूरा का पूरा पेपर बना सके, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप दो तीन प्रीवियस ईयर पेपर और दो तीन अनसॉल्व पेपर बना के भी अपना प्री बोर्ड दे सकते हो। ये प्रिपरेशन इनडायरेक्टली आप अपने बोर्ड की ही कर रहे हो। प्री बोर्ड अच्छा करना बोर्ड के लिए हेल्पफुल रहेगा। इसके साथ और भी बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, जैसे क्लास आपको एक सेल्फ इवैल्यूएशन चार्ट मिलेगा जहां पे आप कंपेयर कर सकते हो कि हर चैप्टर से किस टॉपिक से कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं।
आप ब्रेक डाउन कर सकते हो मार्किंग स्कीम का कि स्टेप बाय स्टेप आपको कितने क्वेश्चन कितने मार्क के मिल रहे हैं। एक एक पेपर का जो डिफिकल्टी लेवल है वो बोर्ड एग्जामिनेशन का जो पेपर आने वाला है उस बेसिस पे है। अगर आप देखोगे एग्जामिनेशन में कुछ कॉम्पिटेंसी बेस्ड क्वेश्चन भी आते हैं, वो भी आपको इस सैम्पल पेपर के अंदर मिलेंगे। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, अकाउंट इको बीएसटी किसी भी सब्जेक्ट का आप जाके चेकआउट करो। ये सैम्पल पेपर आपको काफी हेल्प करेगा अपने स्कोर को इनहेंस करने में। अगर आपका पूरा का पूरा सिलेबस हो चुका है फिर तो आप फुल लेंथ अपना पेपर बनाओ, सीधा सीधा क्लास उठाओ पेपर, एक दो पेपर टाइम बाउंड होके जरूर बना लो, तीन घंटे का टाइम लगा के पंद्रह मिनट का रीडिंग टाइम वो आप बना लो। लेकिन अगर आपका कोई एक चैप्टर हुआ है तो आप उस चैप्टर वाइज भी पेपर बना सकते हो। मान लो आपके तीन चैप्टर अच्छे से हो चुके हैं तो उन तीन चैप्टर के जो भी सैम्पल पेपर में क्वेश्चन है आप उनको बना सकते हो। लेकिन बनाना जरूर है क्योंकि जब तक आप रियल लाइफ में टेस्ट नहीं करोगे अपनी नॉलेज को, आपने कितना पढ़ा है उसको अप्लाई नहीं करोगे, तब तक कोई फायदा नहीं होगा। और ये काम आपको पेपर से पहले करके जाना है। हमेशा ध्यान रखना, अगर अच्छी रिवीजन हुई, अच्छा आपने प्रैक्टिस किया Pre Board से पहले, ऐसा मान के कि यही बोर्ड है, अगर आप ये बोलोगे मुझे नहीं देना तो आप पढ़ोगे भी नहीं। लेकिन अगर आपने ठान लिया कि मुझे Pre Board देना है तो आप कुछ ना कुछ पढ़ोगे, चार पांच चैप्टर बनाओगे एटलीस्ट। कुछ ना बनाने से बेहतर है कुछ ना कुछ बनाओगे, कुछ ना कुछ सीखोगे, तो अच्छे से रिवीजन करोगे, अच्छी प्रैक्टिस करोगे तो ऑब्वियसली Pre Board में अच्छे नंबर आएंगे। फिर जो बच जाएगा उसको आप स्कोर करोगे अपने बोर्ड एग्जामिनेशन में, और बोर्ड एग्जामिनेशन में अच्छे नंबर आते हैं तो आपका कॉन्फिडेंस रेज होगा, आपके पेरेंट्स को भी प्राउड फील होगा, आपका अच्छा फ्यूचर होगा। फिर आप CUET की तैयारी करोगे और CUET अच्छा करोगे, डेफिनेटली क्लास आपको अच्छा कॉलेज मिलेगा। तो हर चीज़ का क्लास एक ही सॉल्यूशन है, वो है स्टार्ट नाउ। किसी भी कीमत पे, कैसी भी कंडीशन हो, आप एटलीस्ट शुरू करो, अपनी पूरी प्रिपरेशन तन मन धन लगा के करो। अभी देखो कितना टाइम है Pre Board में, अपनी स्ट्रैटेजी बनाओ, बट Pre Board को सीरियसली लो, एज अ बोर्ड उसको समझो, समझ लो वही आपका बोर्ड है, और उस हिसाब से मेहनत करोगे ना, तैयारी इसी बहाने हो जाएगी। इसीलिए बोल रहा हूँ प्रिपरेशन करो, मेहनत करो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then take care, bye bye.